फ्रेंड, आप सभी को मैं फिटर के कुछ क्वेश्चन बताने वाला हूँ। जिन क्वेश्चन का मैं आंसर भी बताऊंगा, उनका सॉल्यूशन भी बताऊंगा, तो आप ध्यान से उन क्वेश्चन को सुनिए और समझिए। पहला क्वेश्चन है, छेनी की धार पर क्राउनिंग का क्या उद्देश्य है? तो क्राउनिंग हमें समझना पड़ेगा थोड़ा सा। जो हमारा छेनी का कटिंग एज होता है, उस कटिंग एज को इस तरीके से उत्तल शेप में बनाया जाता है। ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि उत्तल शेप का क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि उत्तलता होती है या उत्तलता कहाँ होती है। तो खैर ये क्वेश्चन हमारा बात का है। अभी का हमारा मेन क्वेश्चन है क्राउनिंग का क्या उद्देश्य है। दोस्तों क्राउनिंग बनाने से हमारे छेनी के जो कोने होते हैं, ये वाला कोना और ये वाले कोना, यदि हम इसको सीधा बना देंगे तो ये कोने जो होंगे, ये कोने हमारे मटेरियल में धंस जाएंगे। तो ये मटेरियल में धंसने से रोकता है और उनकी खुदाई करने से रोकता है। तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम करेंगे, एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, वन फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन। देखिए, धातु काटने की प्रक्रिया में टूल को वर्क सरफेस से रगड़ने से कौन रोकता है? तो दोस्तों फिटर थ्योरी में कोई भी टूल को रगड़ने से जो सा एंगल रोकता है उसे हम बोलते हैं कौन सा एंगल? क्लियरेंस एंगल। तो ये याद कर लीजिए, हमारा इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। किसी भी टूल का धातु के रगड़ने से जो रोकता है, चाहे वो ड्रिल हो, चाहे रीमर हो, चाहे चीजल हो, कोई भी टूल को रगड़ खाने से जो रोकता है उसे हम क्लियरेंस एंगल कहते हैं। तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सौ तिरपन नंबर क्वेश्चन आपके सामने ये है, धातु की उस प्रॉपर्टी का नाम बताए जो शॉक इम्पैक्ट को सहन कर सकता है। शॉक, शॉक मतलब होता है झटके को सहन करने वाला। तो दोस्तों जो झटके को सहन करता है उसको मैं बताता हूँ, देख लेता हूँ इस ऑप्शन में क्या क्या दिया। देखिए पहला ऑप्शन जो दिया गया है, पहला नंबर ऑप्शन दिया टेनासिटी। टेनासिटी झटके को सहन नहीं करता है दोस्तों, तो ये गलत आंसर हो जाएगा। टेनासिटी जो होता है वो खिंचाव शक्ति को सहन करता है, खिंचाव पावर को सहन करता है। अब हम और ऑप्शन देख लेते हैं, और कौन से ऑप्शन है। देखिए तीन ऑप्शन ये आपके सामने है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। हार्डनेस है, भंगुरता है और टफनेस है। तो दोस्तों जो टफनेस होता है, टफनेस जो होती है जिसे हम चीमड़ता कहते हैं हिंदी में, जो हमारा टफनेस होता है ये हमारा जो है झटकों को या एकदम से कोई जर्क पड़ता है उसको सहन कर लेता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ चौवन नंबर क्वेश्चन पे हम आ गए हैं। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे। कौन सा पार्ट मेजरिंग फेस है जो बाहरी माइक्रोमीटर के फ्रेम से फिट होता है? तो दोस्तों हमें ऐसा एक मेजरिंग फेस बताना है। तो माइक्रोमीटर में दो मेजरिंग फेस होते हैं। माइक्रोमीटर में एक होता है स्पिंडल की तरफ और एक होता है एनवल की तरफ। देखिए ये स्पिंडल है और ये एनवल है, तो दो मेजरिंग फेस होते हैं, एक एनवल में होता है और एक स्पिंडल में होता है दोस्तों। तो हमें बताना है किसका मेजरिंग फेस बताना है, फ्रेम के साथ फिट होता है। तो फ्रेम के साथ दोस्तों हमारा क्या फिट रहता है, एनवल फिट रहता है। तो इसका ए आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ पचपन नंबर क्वेश्चन। देखिए एक सौ पचपन नंबर क्वेश्चन ये आप सामने है। इस माइक्रोमीटर का नाम हमें बताना है कि इस माइक्रोमीटर का क्या नाम है। तो ये माइक्रोमीटर आपके सामने देख लीजिए आप। तो इस माइक्रोमीटर को हम बोलते हैं डेप्थ माइक्रोमीटर। कैसे बोलेंगे, क्योंकि इसमें एक रॉड लगी हुई है, तो डेप्थ माइक्रोमीटर, इसका ए आंसर राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन, मशीन स्पिंडल पर देखिए आपके सामने है क्वेश्चन को बस ध्यान से पढ़ेंगे आप। मशीन स्पिंडल पर ड्रिल चक को कैसे पकड़ा जाता है? तो ड्रिल चक को मशीन स्पिंडल पर आर्बर के द्वारा पकड़ा जाता है। आर्बर इस तरीके का रहता है और नीचे जो होता है, नीचे एक चक होता है, इसमें ये चक, ये जो हमारे ड्रिल को पकड़ता है। खैर इसमें ड्रिल की बात नहीं हो रही, इसमें ये बात हो रही है कि जो ये चक होता है, इस चक को मशीन के स्पिंडल में कैसे पकड़ते हैं। तो चक को मशीन के स्पिंडल में आर्बर के द्वारा पकड़ा जाता है, जिस पर मोस्ट टेपर होता है, तो आर्बर द्वारा। तो एक सौ छप्पन नंबर का आंसर जो हो जाएगा वो ये आंसर राइट आंसर हो जाएगा। अगला एक सौ सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, इसके ऑप्शन अभी नहीं दिखाई दे रहे हैं। कौन सी ड्रिलिंग मशीन में स्पिंडल हेड को कॉलम के पास और दूर करा जाता है? यानी ड्रिलिंग मशीन में जो हमारा ड्रिल का स्पिंडल होता है उसको हम कॉलम से दूर या पास कर सकते हैं। ऐसी कौन सी ड्रिलिंग मशीन होती है? तो दोस्तों आप सब जानते हैं, एक ड्रिलिंग मशीन होती है रेडियल ड्रिलिंग मशीन। तो रेडियल ड्रिलिंग मशीन में कॉलम से हम स्पिंडल को दूर और पास कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एक बहुत बड़ा सा पिलर होता है, उसे हम कॉलम कहते हैं। तो कॉलम से हम स्पिंडल को दूर भी कर सकते हैं और पास भी कर सकते हैं। अगला है, किस स्क्रू थ्रेड में क्रेस्ट और रूट को गोलाई में बनाया जाता है? तो ऐसी कौन सी स्क्रू थ्रेड होती है जिसमें हमारा क्रेस्ट होता है वो भी गोलाई में होता है, रूट होता है वो भी गोलाई में होता है। तो क्रेस्ट और रूट जो हमारा गोलाई में होता है उसे हम बी ए कहते हैं या बी एस एफ कहते हैं या बी एस डब्ल्यू कहते हैं या एक्मी कहते हैं। तो दोस्तों जिसके रूट और क्रेस्ट गोलाई में होते हैं वो साधारणतः कौन सी थ्रेड होती है? वो होती है बी एस डब्ल्यू थ्रेड। तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। इसका एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन है, इस टेप का रिंच का नाम बताना है कि ये कौन सा टेप रिंच है इसमें दोनों तरफ हैंडल बने हुए, इसमें हम हैंडल को हाथ से क्या करते हैं, ऐसे ऐसे पकड़ते हैं दोनों तरफ से, और इसमें देखिए जी स्क्वायर बना हुआ है। ये स्क्वायर क्या होता है, जो हमारे हैंड टेप होते हैं उस टेप को पकड़ता है, क्योंकि हैंड टेप की जो सेंक होती है वो स्क्वायर सेंक होती है। दोस्तों हैंड टेप की सेंक जो होती है ऊपर वाली वो स्क्वायर बनाई जाती है, मोस्ट टेपर में नहीं बनाई जाती है, क्योंकि हैंड टेप को हम इसी हैंडल से चलाते हैं। यदि हैंड टेप को की सेंक को हम मोस्ट टेपर में बना देंगे तो वो है इस हैंडल में नहीं बनेगी, वो मशीन में बन पाएगी, क्योंकि मशीन के स्पिंडल में मोस्ट टेपर होता है। तो दोस्तों इसलिए हैंड टेप में हम इस जो है हैंड टेप के को ही इस हैंडल में हम पकड़ते हैं, इसीलिए इसका नाम, इस रिंच का नाम है सॉलिड टाइप टेप रिंच, क्योंकि इसमें कोई भी एडजस्टेबल की व्यवस्था नहीं। देखिए इसमें, इसमें दोनों तरफ ये फिक्स है, इसलिए इसको एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। यदि इसका एक हैंडल मोटा होता और एक हैंडल पतला होता तो हम इसको कह देते एडजस्टेबल टाइप टेप रिंच। इसका अगला देखिए ये, ये है टेप ड्रिल साइज। देखिए टेप ड्रिल साइज की गणना करने का सूत्र है, तो मैं दोस्तों पिछले वीडियो में कई बार बता चुका हूं कि टेप ड्रिल साइज का सूत्र होता है टी डी एस बराबर T S minus two D. देखिए इसमें देख लीजिए इसमें टैप ड्रिल साइज की गणना कर टैप ड्रिल साइज देखिए, टैप ड्रिल साइज सब में दिया गया, tap drill size, tap drill size. तो देखिए major dia, major dia, major dia, major dia, तो माइनस वाले आंसर सही होंगे। देखिए इसमें प्लस है इसलिए आंसर गलत हो जाएगा, इसमें भी प्लस है इसलिए ये दूसरा आंसर भी गलत हो जाएगा। अब बचा हमारा कौन सा, पहला वाला और, और पहला वाला और बचा कौन सा वाला, सी वाला। ये दो आंसर हमारे पास बचे हुए हैं। अब देखिए इसमें major dia minus two into depth पहले में दिया और इसमें दिया देखिए टू प्लस डेप्थ दिया। आप ध्यान से देखिए क्वेश्चन में इतनी बारीकियां हैं। ये इसमें देखिए जिसमें मैं सर्कल कर रहा हूँ इसमें प्लस है और इसमें इंटू है, तो इंटू वाला आंसर राइट आंसर होगा, इसलिए ये आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आंसर वेरी मोस्ट आंसर है और अच्छा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन एक सौ इकसठ नंबर ये आपके सामने क्वेश्चन है, मैं दिखा देता हूँ। कौन सी गतिविधि ड्रिलिंग करते समय ड्रिल बिट के अत्यधिक, अब अत्यधिक क्या है मैं आगे जब क्वेश्चन पढ़ूंगा, यानी ड्रिल बिट मतलब ड्रिल की बात हो रही है तो ड्रिल बिट के अत्यधिक, अत्यधिक मतलब क्या अत्यधिक वो देख लेते हैं हम आगे। अत्यधिक घिसने और आवाज़ का कारण बनती है, यानी हमारा ड्रिल बिट ज़्यादा घिसेगा और अधिक आवाज़ करेगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर जो है कई किताबों में गलत दिया गया है। जब घिसेगा और आवाज़ तभी करेगा जब हमारी ड्रिल की जो फीड होगी, फीड की दर बहुत धीमी गति नहीं होना चाहिए, बहुत तेज गति से होना चाहिए। हमारी फीड जो होना चाहिए, ये आंसर गलत है, बहुत तेज फीड होगी, मतलब हमारी फीड की जब दर ज़्यादा होगी तो हमारे हमारे टूल पर बल पड़ेगा, वो बल पड़ेगा तो आवाज़ करेगा। तो इसका ए आंसर राइट आंसर होगा। कई किताबों में इसका बी आंसर कर रहा है दोस्तों, तो बी आंसर आप ना लगाएं, ए आंसर ही लगाएं। इसका अगला क्वेश्चन ये है इंच ग्रेजुएशन। ये क्वेश्चन जो है मैं पिछले वीडियो में बताया था कि मैं अगले दिन इसका वीडियो बनाऊंगा। मैं एमएम की ग्रेजुएशन तो कई बार बता चुका हूं, लेकिन इंच की ग्रेजुएशन मैं आज बताने वाला हूं। इंच की ग्रेजुएशन में आपको तीन चीज़ों का जरूर ध्यान रखना है। सबसे पहला मेन डिवीजन जो होता है, मेन डिवीजन होता है पॉइंट वन इंच का, सब डिवीजन होता है पॉइंट जीरो टू फाइव इंच का, और जो थिम्बल डिवीजन होता है वो होता है पॉइंट जीरो जीरो वन इंच का। इन तीन चीज़ों का आप जरूर ध्यान रखेंगे। ये तीनों डिवीजन मैंने लिख दी है। सबसे पहले हम देखते हैं इसमें कौन सा मेन डिवीजन। तो देखिए आपको मेन डिवीजन आपको ये दिख रहे होंगे, मेन डिवीजन दो दिख रहा, इधर तीन दिख रहा, ये मेन डिवीजन है इसके। तो मेन डिवीजन देखिए जब इधर दो दिख रहा है इस जगह दो, तो इधर एक भी रहा होगा, एक रहा होगा, एक। क्यों? क्योंकि एक आएगा तभी तो दो आएगा। तो एक यानी इस जीरो ने, वर्नियर स्केल के जीरो ने मेन स्केल के जीरो को पार कर, मेन स्केल के जीरो को भी पार कर दिया और जीरो के बाद एक को भी पार कर दिया। एक को पार करने के बाद इसने चार के बाद साढ़े चार निशान पार कर दी। देखिए साढ़े चार, आप ध्यान से देख रहे होंगे, इसको थोड़ा मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ, इसको कट करके। इसकी रीडिंग में हमें क्या देखना पड़ता है, रीडिंग में हमें ये देखना पड़ता है कि वर्नियर स्केल के जीरो ने मेन स्केल के कितने निशान पार किए। तो जीरो को भी पार किया, देखिए वन को भी पार किया, और वन के बाद जो निशान ये आ रहे हैं इन निशानों में देखिए साढ़े चार निशान पार किए। तो वन को जब पार कर दिया, ये वन नंबर वन लिख देता हूँ मैं, इधर पे वन लिखता हूँ, वन, जीरो के बाद वन, तो वन की वैल्यू होगी पॉइंट वन इंच, पॉइंट वन में लिख देता हूँ पॉइंट वन इंच। अब हम देखते हैं, देखिए चार के आगे आधा निशान पार किया है, चार का, चार के आगे आधा निशान पार किया है, तो ये एक, एक जो खाना हो गया वो तो हो गया तुम्हारा कितना, एक की वैल्यू हो गई इसमें, एक की वैल्यू हो गई एक इंच, एक खाने की वैल्यू कितनी हो गई एक इंच। तो इसको एक इंच को मैं लिखता हूँ, एक इंच लिखना पड़ेगा मुझे क्योंकि एक निशान पार किया, तो वन पॉइंट जीरो जीरो, ठीक है, वन पॉइंट जीरो जीरो इंच हो गया। अब देखिए चार के बाद आधा निशान और है, तो चार के बाद आधा निशान है तो पॉइंट पॉइंट फोर फाइव लिखना पड़ेगा, क्योंकि एक खाने की वैल्यू जो छोटे छोटे दस खाने हैं, ये दस खाने हैं, इसकी एक खाने की वैल्यू पॉइंट वन इंच है, अभी मैंने लिखी थी पॉइंट वन इंच, तो चार की वैल्यू हो गई पॉइंट फोर और आधा और है तो पॉइंट फोर फाइव इंच हो गया। इसके बाद आगे इसमें देखिए मेन डिवीजन दिया लेकिन सब डिवीजन इसमें नहीं दिया है, सब डिवीजन इस वाले वर्नियर कैलिपर में सब डिवीजन नहीं है दोस्तों, सीधे सीधे वर्नियर डिवीजन आ गए। तो वर्नियर डिवीजन में देखिए कौन सी लाइन मैच कर रही है, नौवीं लाइन मैच कर रही नौवीं, तो इसका हो जाएगा पॉइंट जीरो जीरो नाइन। अब इसको जोड़ दीजिए तो वन पॉइंट फोर फाइव नाइन। अब हम रीडिंग देखते हैं, रीडिंग कौन सी है, वन पॉइंट फोर फाइव नाइन। दोस्तों इसमें ज़रूर ध्यान रखना आप, इसमें सब डिवीजन नहीं दिया गया है, इसमें मेन डिवीजन है, वर्नियर डिवीजन है और एक इंच का जो मेन खाना है वो। तो इस तरीके से हम करेंगे। यदि ये रीडिंग आपको पढ़ना ना आए तो आप कमेंट्स हमें करके बताएंगे। इसके बाद है कॉम्बिनेशन सेट के किस भाग का उपयोग 45 डिग्री और 90 डिग्री के कोण को मापता है। तो दोस्तों 45 डिग्री जो होता है और 90 डिग्री इस तरीके से रहते हैं। तो जो 90 डिग्री रहता है ये स्क्वायर होता है, तो इसे हम स्क्वायर हेड कहते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आप लोगों को। कुछ क्वेश्चन इसमें सरल रहते हैं दोस्तों, वो तो बहुत ही जल्दी से आ जाते हैं और कठिन क्वेश्चन को कुछ लोग छोड़ देते हैं। तो, तो कठिन कठिन क्वेश्चन को भी हमें नहीं छोड़ना है और सरल को भी नहीं छोड़ना है। देखिए अगला, एंगल प्लेट में रिब क्यों प्रदान किए जाते हैं। तो ये एक एंगल प्लेट होती है इस तरीके से 90 डिग्री में, तो इसमें इस तरीके के खांचे होते हैं, उसे स्लॉट कहते हैं, और इस तरीके से तिरछे जुड़े रहते हैं उसे हम रिब कहते हैं। ये रिब इसलिए बनाए जाते हैं ताकि डिस्टॉर्शन ना हो, ये हमारी एंगल प्लेट टेढ़ी ना हो। तो देखिए डिस्टॉर्शन का कोई ऑप्शन इसमें होगा, प्रिवेंट डिस्टॉर्शन, तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। अगला आ जाता है एक सौ पैंसठ नंबर क्वेश्चन, इस भी ब्लॉक का प्रकार हमें पहचानना है। देखिए इस भी ब्लॉक में एक ऊपर एक लेवल है, एक नीचे लेवल है, तो डबल लेवल हो गया, और एक किनारे पर एक एक इसमें ग्रुप है तो सिंगल ग्रुप होगा। तो देख लेते हैं ऑप्शन में डबल लेवल सिंगल ग्रुप, तो इन दो ऑप्शन में नहीं है, ये ऑप्शन बी ऑप्शन गलत हो गए। हम आगे देख लेते हैं दूसरे ऑप्शन में इसका डबल लेवल सिंगल ग्रुप, तो देखिए सी आंसर में दिया गया है डबल लेवल सिंगल ग्रुप, तो ये आंसर हो जाएगा। इसके बाद है स्टील में कितनी कार्बन कंटेंट फोर्ज हो सकता है, यानी किस स्टील को हम फोर्ज कर सकते हैं जिसमें कार्बन की मात्रा हो। तो दोस्तों जितनी भी स्टील होती है, चाहे वो लो कार्बन हो, चाहे मीडियम कार्बन हो और चाहे हाई कार्बन हो, तो हम 1.7% तक कार्बन वाली स्टील को क्या कर सकते हैं, हम फोर्ज कर सकते हैं। फोर्ज करना मतलब उसकी पिटाई कर सकते हैं गर्म करके। तो दोस्तों इसका आंसर होगा बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा, याद कर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम पहुंचते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ सड़सठ नंबर क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखिए कास्ट आयरन में ड्रिलिंग के लिए किस कटिंग फ्लूइड का उपयोग करते हैं? तो मैं कल ही बताया था कि कास्ट आयरन अपने आप ठंडा होता है, तो इसके लिए हम या तो सूखा उपयोग करेंगे, एयर जेट का उपयोग करेंगे, हवा का उपयोग करेंगे। तो इसका ए आंसर राइट आंसर हो जाएगा एक सौ सड़सठ का। एक सौ अड़सठ नंबर देखिए, एक सौ अड़सठ नंबर रेडियल ड्रिलिंग मशीन। अभी अभी मैंने बताया था जो कि रेडियल ड्रिलिंग मशीन में जो हमारा स्पिंडल होता है जो कॉलम से, तो देखिए ये कॉलम है हमारा, इस कॉलम से देखिए ये स्पिंडल है जिसको मैं गोल कर रहा हूँ, तो ये स्पिंडल ऐसे पास में भी चला जाता है और इधर से ऐसे दूर भी आ जाता है। ये ये कॉलम से, ये कॉलम है, देखिए मैं सी लिख देता हूँ, ये कॉलम है, और ये हमारा स्पिंडल है, इधर एस लिख देता हूँ मैं, नीचे एक लंबा सा ऐसे दिख रहा होगा, लंबा सा ही ये स्पिंडल होता है, तो इसको हम दूर और पास कर सकते हैं। तो एक्स बताना है हमें, एक्स क्या है, तो दोस्तों एक्स बताना है, तो मैं इसको थोड़ा साफ कर देता हूँ पहले, फिर एक्स को बताता हूँ। देखिए ये एक्स लिखा हुआ है एक्स, तो इस एक्स को मैं देखता हूँ, ये या तो कैरेज हो सकता है या हेड हो सकता है इसमें, क्योंकि ये जो बीच वाला हिस्सा है जिसपे ये मोटर लगी हुई है ऊपर, तो ये कैरेज होता है, तो कैरेज होगा या इसका बेस होगा। देख लेते हैं इसमें क्या आंसर है इसका। इसमें आधार दिया, स्पिंडल दिया है इसमें, और स्पिंडल, स्पिंडल हेड दिया। देखिए मैंने सबसे पहले ही बोला था कि हेड हो सकता है, क्योंकि ये स्पिंडल घुमाने का काम करता है, तो इसे हम हेड कहते हैं, कैरेज भी हम कह सकते हैं चाहें तो इसको। अगला क्वेश्चन चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, एक सौ उनहत्तर नंबर क्वेश्चन। इसमें देखिए ये हमारा सवाल है, इस सवाल को लगाने के लिए आपको थोड़ा सा सावधानी बरतना पड़ेगी। क्या सावधानी बरतना पड़ेगी? सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि सवाल किस सिस्टम का है। तो देखिए आपको एम एम दिख रहा है, एम एम, तो एम एम वाला जो होता है ये हमारा मीट्रिक सिस्टम होता है। तो इसके लिए आर पी एम का जो सूत्र होता है दोस्तों, आर पी एम बराबर होता है कटिंग स्पीड इंटू एक हज़ार बटे बटे पाई इंटू डी। तो कटिंग स्पीड कितनी है, तीस इंटू तीस इंटू एक हज़ार करेंगे हम दोस्तों, बहुत ही आसान है। पाई का मान कितना होगा, पाई का मान बाईस बटे सात होगा, और इसका डी का मान कितना है दोस्तों, डी का मान चौबीस है, तो हम चौबीस इधर रख देंगे। अब इसकी हम काटा पीटी करेंगे। काटा पीटी करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये सात जो भाग का है ये ऊपर गुणा में पहुंच जाएगा, सात पहुंच जाएगा ऊपर। हम इसको काटेंगे तो काटने के बाद हम इसको फाइनली काटेंगे, आप इसको काट लेना, यदि ना आए तो हमें बता देना। इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, एक सौ उनहत्तर नंबर का आंसर जो आएगा इसका चार सौ आर पी एम के आसपास इसके आंसर आएंगे। एक्यूरेट चार सौ नहीं आएंगे, मुझे मालूम है, तीन सौ, तीन सौ निन्यानवे पॉइंट कुछ आएंगे, लेकिन आपका आंसर इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ सत्तर नंबर क्वेश्चन जो है, एक सौ सत्तर नंबर क्वेश्चन पे हम पहुंचते हैं। एक सौ सत्तर वन सेवेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए ये है, छेद में रिबिट डालने के लिए, छेद में रिबिट डालने के बाद प्लेटों को निकट लाने के लिए किस टूल का प्रयोग किया जाता है? देखिए दो हमारी पास प्लेटें हैं, ये प्लेटें हैं, इन प्लेटों में हमने रिबिट को डाल दिया है, इस तरीके से रिबिट डालते हैं। अब इन प्लेटों को हमें दबाना है ऊपर से, तो इस तरीके से एक टूल रहता है जो मैंने ऊपर बना दिया है। तो इस टूल से जो है प्लेटें दब जाती हैं, तो इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? इस टूल का जो नाम होता है, इस टूल का नाम जो होता है, इसे हम दो टूल होते हैं, एक होता है इसमें होता है, एक होता है रिबिट सेट, एक होता है रिबिट स्नैप। तो प्लेटों को पास पास लाने के लिए, देखिए आप एक बार और क्वेश्चन पे गौर कीजिए, प्लेटों को निकट लाने के लिए, तो निकट लाने के लिए हम इसके लिए रिबिट सेट का उपयोग करते हैं, जिससे हमारा जो प्लेटें हैं जो दब जाती हैं, जो टूल मैंने बनाया है, तो इसका answer rivet set right answer हो जाएगा। अगला है बेंट स्निप। बेंट स्निप जो होती है इससे हम क्या करते हैं दोस्तों, आप स्निप जानते होंगे, जिस स्निप से हम जो सीट को होता है उसको काटा जाता है। मैं स्निप बना देता हूँ बहुत ही जल्दी से। इस तरीके से एक कटर होता है, इस तरीके से ऐसे जाता है, ऐसे जाता, ऐसे जाता, इधर से ऐसे जाता, और इधर पे कटिंग एज बनी रहती ऐसे। तो जो मैं अभी बना रहा हूँ, जो मैंने स्ट्रेट स्निप बनाई है, इसका जो मुंह रहता है ये बेंट शेप में रहता है, इस तरीके से ऐसे जाएगा और आगे जाके कटिंग एज ऐसी बनेगी उसकी। तो ये बेंट स्निप जब बनती है तो इससे हम बेंट में रेडियस में कटिंग करते हैं। तो बेंट रेडियस में कटिंग करेंगे तो इसका डी आंसर राइट आंसर हो जाए। लेकिन कभी कोई अगर बड़ा बड़ा रेडियस आए, ये मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना बता रहा हूँ आपको, कोई भी बड़ा रेडियस आएगा तो वो बेंट स्निप से नहीं कटेगा, बड़ा रेडियस कटेगा स्ट्रेट स्निप से। अगला क्वेश्चन है 172 नंबर क्वेश्चन, ये एक्स के रूप में क्या दिखाया गया? ये एक्स के रूप में ये सीयर बना हुआ है, इसे हम स्निप से, जो मोटी सीट होती है वो स्निप से नहीं कटती है, तो मोटी सीट को हम सीयर से काटते हैं। तो दोस्तों सीयर से काटने के लिए ये बड़ा सा हैंडल होता है, जो ऊपर हैंडल लगा हुआ है, तो इससे मोटी सीट आठ एम एम तक सीट को काट सकते हैं। तो ये एक्स बताना है हमें दोस्तों, ये एक्स क्या है, इस एक्स को बताना है। तो एक्स देखिए नीचे वाला हिस्सा है, तो देख लेते हैं क्या है ये एक्स, देख लेते हैं हम क्या है। तो एक एक्स देखिए निचला ब्लेड, देखिए इसमें देखिए आप ध्यान से देखिए, इसमें निचला ब्लेड दिया गया है। तो एक्स जो एरो लगा हुआ है निचले ब्लेड पर लगा हुआ है, तो ये निचला ब्लेड, अगर ऊपर लगा होता है तो अपर ब्लेड हम इसका आंसर लगा देते। इस सीट मेटल ऑपरेशन का नाम बताएं, तो देखिए कहीं ना कहीं कोई ऑपरेशन इसमें दिखा रहा होगा। देखिए इसमें सीट में कौन सा ऑपरेशन हो रहा है, ये 173 नंबर में देखिए ये ऑपरेशन हो रहा है, मैं इसको सर्किल करके दिखा देता हूँ। इस ये ऊपर से एक है ग्रुबर है, ग्रुबर है वो सीट को दबा रहा है, तो ये कौन सा ऑपरेशन हो रहा है, ये ऑपरेशन हो रहा है ग्रूविंग। अभी मैंने बोल ही दिया कि इस टूल का नाम क्या है, ग्रूवर। तो ये देखिए ये ऑप्शन में दिया गया है ग्रूविंग, तो इसका ए आंसर राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं एक सौ चौहत्तर नंबर क्वेश्चन, थोड़ा जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। जिंक कोटेड आयरन का नाम बता। तो दोस्तों जिंक या जेड एन, जेड एन होता है जिंक का सिंबल, तो जिंक की जिस पे कोटिंग की जाती है उसे हम गैल्वेनाइज्ड आयरन कहते हैं। तो इसका डी आंसर एक सौ चौहत्तर का जो आंसर होगा वो डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। अगला चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये फिर से देखिए, ये वेरी वेरी most question है। ये क्वेश्चन अच्छे अच्छे जो धुरंधर लोग होते हैं, होशियार लोग होते हैं, वो भी इस क्वेश्चन को नहीं कर पाते हैं। ये क्वेश्चन का मैं ट्रिक आपको बताऊंगा, आप यूँ चुटकियों में कर देंगे। और यदि आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगे या वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, ताकि मैं आप लोगों के लिए कुछ थोड़ी सी मेहनत करता रहता हूँ। ठीक है, तो हम क्वेश्चन करते हैं। इसमें हमें क्या बताएं, स्टील का वजन हमें निकालना है। वजन निकालना, वजन ना मतलब हमें निकालना इसका, इसका निकालना है मास। तो एम बराबर होता है एम, एम बराबर होता है V into D, V into D होता है, ये सूत्र आप याद कर लीजिए। अब देखिए डी, डी की वैल्यू कितनी है, डी की वैल्यू आपके सामने स्पष्ट है 7.85, तो हम इधर 7.85 रख देंगे। अब हमें वी की वैल्यू निकालना है, वी। अब देखिए हमारा भी, भी मीन्स होता है वॉल्यूम, वॉल्यूम हमारा कैसे निकलेगा, तो वॉल्यूम इसमें देखिए 2000 एम एम लंबी, 500 एम एम जो होता है चौड़ी है और 4 मिलीमीटर जो है मोटी है। तो ये घनाभ के शेप में है। तो घनाभ का जो आयतन होता है वी, वी बराबर घनाभ का आयतन होता है A into B into C. लेकिन दोस्तों ध्यान रखना है एम एम में नहीं रखना है, हमें सेंटीमीटर में रखना है। तो दोस्तों हमें इसे सेंटीमीटर में बनाना पड़ेगा। सेंटीमीटर में हम बनाएंगे कैसे लंबाई को, 2000 जो दी गई है 2000 एम एम में कितने होंगे, तो 200 सेंटीमीटर होंगे, तो हम 200 रख देंगे इधर। इसके बाद चौड़ाई 500 एम एम है तो इसको हम 50 रख देंगे दोस्तों। सी जो मोटाई 4 एम एम है इसको हम 0.4 रख देंगे। हम इसको गुणा करके जो वैल्यू आएगी उसको हम रखेंगे इधर वी की जगह। तो इधर भी की जगह वो वैल्यू रख के दोनों का हम गुणा करेंगे तो ये हमारा जो आंसर आएगा वो ग्राम में आएगा। और ग्राम में आने के बाद उसमें हम 1000 का भाग दे देंगे तो वो किलोग्राम में बन जाएगा। और दोस्तों किलोग्राम में जब हम बनाएंगे तो इसका आंसर निकल के, इसका आंसर बी आंसर आपके सामने निकल के आ जाएगा। तो दोस्तों इतना थोड़ा सा काम आपके लिए है, आप उस सवाल को हल करें और ना बने तो कमेंट्स ज़रूर करें, और बन जाए तो भी आप कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं। मैंने पूरा आपको सवाल बता दिया है। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, एक सौ छिहत्तर नंबर। जंग और घर्षण के लिए, जंग और घर्षण के लिए कौन सी सीट अत्यधिक प्रतिरोधी होती है, यानी जंग जिस पे ना लगे उसका विरोध करे वो कौन सी सीट होती है। तो दोस्तों मैं दिखाता हूँ, पहला दिया कॉपर सीट और फिर दिया है ब्लैक आयरन सीट। अब मैं और आंसर आपको दिखा देता हूँ और कौन से होती, इस पे तो कोरोजन का प्रभाव होता है। अब मैं दिखाता हूँ अगला ऑप्शन आपको, देखिए अगला ऑप्शन दिखाता हूँ। ये ऑप्शन दिया एल्युमिनियम सीट और जिंक सीट। तो मैं अभी अभी आपको बताया था कि जो हमारी एल्युमिनियम सीट रहती है और जिंक सीट रहती है तो जिंक पर हमारी कोटिंग रहती है, लेकिन कोटिंग जो होती है ये अर्धस्थायी होती है। तो दोस्तों इसमें जो इन दोनों में से ही आंसर होना चाहिए, ब्लैक आयरन सीट और कॉपर सीट, कॉपर में तो पटने लगता है तो इसमें ज़्यादातर कम होना चाहिए, वो एल्युमिनियम में होना चाहिए, क्योंकि एल्युमिनियम जो है ऑक्सीडेशन कम होता है। तो वैसे तो सभी में हो रहा है, लेकिन इसमें एल्युमिनियम आंसर राइट आंसर होगा। अगला है, अगला देखिए, नियमित षटभुज के फ्लैट से फ्लैट तक का साइज की गणना का सूत्र है, यानी ये हमारा what the formula calculate the size accurate flat to flat angular hex regular, sorry regular लिखा हुआ है, रेगुलर हेक्सागन। तो हेक्सागन पहले हमें समझना पड़ेगा। ये हमारा हेक्सागन है, ये हेक्सागन है जिसकी छह भुजाएं होती हैं। तो हमें इसका बताना है फ्लैट टू फ्लैट तक का साइज, मतलब एक फ्लैट से, ये फ्लैट है देखिए, ये फ्लैट है, तो ये फ्लैट से फ्लैट के बीच की दूरी क्या होती है दोस्तों, तो इसको चाहो तो आप याद कर सकते हो, इसकी दूरी होती है under root three A, flat to flat दूरी। ये हमारा मैथ का फॉर्मूला है। एक सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं। एक सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए आपके सामने है, सीट मेटल में वर्क में स्टेक का क्या कार्य होता है। तो दोस्तों जो हमारी फोर्जिंग में जो एनविल होती है उसी तरीके से हमारी स्टेक होती है। मैं आपको ये स्टेक बना देता हूँ। इस तरीके से एक स्टेक रहती है, स्टेक मतलब होती है एक प्रकार की निहाई होती है, एनविल कहते हैं। जैसे मैंने जो एक स्टेक बना दी, हैचेट स्टेक बना दी, तो स्टेक जो होती है हमारी सीट को सपोर्ट करती है, उस पर हम सीट को रख सकते हैं और चोट भी मार सकते हैं, बैंड भी कर सकते हैं। तो सीट मेटल में देखिए सपोर्टिंग पीस, लेकिन किसको सपोर्ट करेगी, ये सीट को सपोर्ट करेगी, तो इसका बी आंसर राइट आंसर होगा। एक सौ उन्यासी नंबर आपके सामने है क्वेश्चन देखिए, सोल्डर की सामग्री मटेरियल क्या होती है। जो हमारा सोल्डरिंग होता है जिससे हम गर्म करके सोल्डर को पिघला कर जोड़ते हैं, तो इसमें मटेरियल क्या होता है दोस्तों, तो इसमें मटेरियल जो है मिश्र धातु होती है, इसमें लेड होता है, P B plus S N होता है। तो ये lead P B plus S N जो होता है ये हमारी जो एलॉय होता है मिश्र धातु होता है, लेकिन कौन सा एलॉय होता है, नॉन फेरस एलॉय होता है। तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा एक सौ उन्यासी का। अब एक सौ अस्सी नंबर का क्वेश्चन, एक सौ अस्सी नंबर को स्टील की सोल्डरिंग, हमें स्टील की सोल्डरिंग करने के लिए किस फ्लक्स का प्रयोग करते हैं दोस्तों। तो फ्लक्स की एक लिस्ट है, उस लिस्ट को आप किताब से जाके अपनी कोई एक नोट्स बनाइए, उस डायरी में नोट कर लीजिए, क्योंकि अभी तो हमें याद हो जाएगा और बाद में भूल जाएगा। तो जो भूलने वाली चीज़ें हैं उनको एक डायरी में नोट कीजिए। तो आपके लिए इस क्वेश्चन का मैं आंसर बताता हूँ। जो स्टील की सीट होती है, इसके लिए स्टील की सीट के लिए हम अमोनियम क्लोराइड का उपयोग करते हैं। अमोनियम क्लोराइड का सी आंसर होगा, ए आंसर सॉरी ए आंसर होगा। तो इसको आप नोट कर लीजिए अपने डायरी में, जो शॉर्ट नोट्स होते हैं जब हम एग्जाम के लिए जाते हैं तो उन्हीं नोट्स को पढ़ते हैं, पूरी किताब नहीं पढ़ते हैं। तो दोस्तों आज के ये रहे थर्टी क्वेश्चन। तो आपको दोस्त जैसे क्वेश्चन लगे हों, अच्छे लगे हों, बुरे लगे हों, आप कमेंट्स ज़रूर करें, हमें बताएं ताकि हमें पता चले कि हम आप लोगों को कैसे समझा रहे हैं। और यदि किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत हो तो भी कमेंट्स करें। आज के लिए इतना ही, ओके बाय।